नमस्कार। आज मैं फिर आप लोगों के बीच वापस आया हूँ कुछ नया इन्फॉर्मेशन लेके। और इसके पहले मैं यह बोलना चाहता हूँ कि आपकी दीपावली कैसी रही। I hope everything was okay, so you was enjoy with the family. But <laughs> बाहर जाने के बाद आपको भी पता है कि कोई दीपावली नहीं, कोई भी त्यौहार कुछ नहीं है, सिर्फ काम रहता है। तो ऐसे ही हमारा भी था, सिर्फ काम ही है, दीपावली तो नहीं है। तो चलो छोड़ो ये बातें तो है, अब आए हैं इतनी दूर तो कुछ ना कुछ तो बलिदान देना पड़ेगा। तो मैं अपने टॉपिक में वापस आता हूँ कि आज मैं बताने वाला हूँ आप लोगों को कि स्किल अनस्किल जॉब सबसे ज़्यादा कौन-कौन सी होती हैं। ठीक है दोस्तों, तो अनस्किल जॉब के बारे में और स्किल जॉब के बारे में भी बताऊंगा कि इंडिया से स्किल जॉब में किस किस में ज़्यादा करके ट्राई करते हैं लोग। तो अनस्किल जॉब में जिसमें हमको एक्सपीरियंस नहीं दिखाना पड़ता, एक्सपीरियंस नहीं दिखाना पड़ता और बहुत से लोगों ने कमेंट किया कि मैंने पढ़ाई नहीं की इतनी उतनी और एज, तो इसमें मैटर नहीं करता। अगर से अनस्किल जॉब में है, स्किल जॉब में है तो, तो नॉर्मली सब जगह तो सिक्सटी फाइव ही रहता है, लेकिन ज़्यादा प्रेफर करते हैं थर्टी फाइव टू फोर्टी के बीच, मतलब ज़्यादा ही वो करते हैं क्योंकि उस टाइम एक्टिव रहते हैं। अब ज़्यादा टाइम होने के बाद फिर आदमी वो हो जाता है ना, थक जाता है, तो उतनी स्पीड नहीं हो पाती जितनी यंगस्ट यंग यंग टाइम में होती है, जवान टाइम में होती है। तो <clears throat> तो मैं यही कहना चाहता हूँ। तो हाँ, मैं स्टार्ट करता हूँ अनस्किल जॉब की। तो टॉप टेन अनस्किल जॉब जो हैं पोलैंड में सबसे पॉपुलर हैं, जिसके लिए बांग्लादेश, इंडिया, श्रीलंका और नेपाल, भूटान से लोग काम करने आते हैं। साउथ अफ्रीका से भी आते हैं, मैंने देखे हैं काफ़ी लोगों को पढ़ने के लिए भी और काम करने के लिए भी। तो सबसे ज़्यादा तो अपने एशियाई कंट्री से सबसे ज़्यादा आते हैं काम करने के लिए। तो अनस्किल जॉब में कौन-कौन सी जॉब आती हैं मैं आज आपको क्लियरली बता दूंगा। और इसमें।
ज़्यादा मतलब इतना एक्सपीरियंस भी नहीं रहेगा तो चलेगा। लेबर लेबर जॉब ही है ये समझ लो। अनस्किल्ड जॉब मतलब लेबर जॉब। लेबर जॉब के लिए आपका ना कोई स्टडी माँगता है, ना कोई एक्सपीरियंस। लेबर जॉब में अगर से एक हफ्ता अगर सो आपको ट्रेंड कर दिया, अगर से आप मान लो सपोज करो पैकिंग के लिए तो उधर उधर कौन सा साइंस लगनी है आपकी, कि कौन सा आपको सॉफ्टवेयर बनाना है, सिर्फ पैकिंग है ना, वो मशीन करेगी, सिर्फ आपको उठा उठा के रखना है। सपोज़ करो जैसे फ़िश है, फ़िश अभी आई मार्केट मतलब उस समुद्र से, अब उसको पैकिंग करनी है, कटिंग करनी है, पोर्शन वाइज करनी है, तो सब मशीन का काम है, सिर्फ आपको जाके खड़ा होके, आपने तो देखा होगा वीडियो में काफ़ी कि कैसे पैकिंग होती है, और ना हो तो आप यूट्यूब में जाके देख सकते हैं कि कैसे। तो स्टार्ट करता हूँ मैं फ़िश से। तो फर्स्ट अनस्किल्ड जॉब जो है ये हमारी first fishing processing. Fish processing में क्या है कि जैसे अभी समुद्र से फ़िश आ गई, हम उसको फ़िश को वॉश करते हैं। वॉश करने के बाद फिर बाद में उसको केमिकल के थ्रू वो तो मशीन में डालते हैं, वॉश होती है, फिर उसमें जाके केमिकल से सैनिटाइज होके फिर बाद में उसको कट कटिंग के एरिया में जो कटने लायक है कटने में चली जाएगी, जो छोटी है तो छोटी पोर्शन वाइज हो जाएगी, और जो डायरेक्टली पैक होनी है तो वो पैक होके डीप फ्रोज़र में चली जाती है। तो वो पैक होने के बाद फिर बाद में बड़ी बड़ी गाड़ियाँ रहती हैं, आपने देखा होगा, तो उसमें रख के आपको माइनस माइनस में रहता है एटीन के ऊपर, जहाँ ये सामान स्टोर होता है ना, एटीन माइनस एटीन के माइनस एटीन के ऊपर ही टेम्परेचर रहेगा, जहाँ ये फ़िश और मीट स्टोर किए जाते हैं। उधर का टेम्परेचर भी वही कम ही रहेगा, माइनस में रहता है एक से लेके ज़ीरो तक। और घबराने की ज़रूरत नहीं है, अगर से ऐसा है तो कंपनी की तरफ से आपको जैकेट, जो ठंड रोधक होती है जैकेट, पूरी यूनिफॉर्म दी जाएगी। जो जैसा काम करेगा उसके हिसाब से यूनिफॉर्म भी दी जाएगी। तो ये नहीं है कि आपको नंगा पुंगा खड़ा कर दिया भाई वो लोग काम करो, तो ऐसा नहीं है। कंपनी का है क्योंकि आपको जिम्मेदारी के साथ लेके जाती है, और जैसे लेके जाते हैं वैसे उनका काम है छोड़ना।
तो आपको उसमें मेडिकल अगर से कुछ होता है तो मेडिकल इंश्योरेंस मिलेगा कंपनी की तरफ से। तो आप कुछ भी होता है तो आपका फ्री मुफ्त इलाज होगा उधर पोलैंड में। मुफ्त इलाज या कहीं घूमने जाते हैं या कुछ भी तो मुफ्त इलाज होगा। और इसके बारे में, मेडिकल के बारे में मैं एक वीडियो बनाऊंगा, ठीक है, डालूँगा क्या क्या इलाज होते हैं उसमें। और सेकंड है भाई मीट प्रोसेसिंग। मीट में भी वही है, जैसे चिकन आया, बीफ आया, लैम आया, ये आते हैं फ्रेश वाले। इनको फिर बाद में क्लीन करके बुचरी वाला बुचरी करेगा और क्लीनिंग वाला क्लीनिंग, और ये मशीन के द्वारा होते हैं। और ये सारे जो हैं मशीनी से आपको सिर्फ पैक करके इनको भी जमा के ट्रॉली में ले जाना है और डिप सिस्टम बाय सिस्टम सब अलग-अलग करना है। थर्ड है भाई फर्नीचर प्रोडक्शन। इधर बहुत पॉपुलर है क्योंकि 26 कंट्री जो है ना, ये फर्नीचर बहुत, मतलब इधर का फर्नीचर बहुत फेमस है, अच्छा भी है। तो इधर लोग एक बार यूज़ करते हैं और जैसे अपने यहाँ ना कुछ सामान ले लिया तो उसको इतना यूज़ करेंगे जब तक उसकी जान नहीं चले जाए, लेकिन ऐसा इधर नहीं है, एक साल दो साल में इधर चेंज करते रहेंगे। और हमारे यहाँ तो सजा के रखेंगे, इधर ऐसा नहीं है। इधर जैसे आज लिया, दो साल बाद उसको फेंक देंगे, ठीक भी जैसे सोफ़ा लिया दो साल बाद फेंक देंगे, वो नहीं रखेंगे या किसी को दे देंगे। तो और जैसे फर्नीचर का और जैसे दरवाजे हो गए ये वो, तो इनका भी जॉब बहुत निकलता है वैकेंसी, खास करके अपने एशियन साउथ अफ्रीका लोग ज़्यादा आते हैं, अप्लाई करते हैं तो इस चीज़ के लिए। और <clears throat> फोर्थ है मशरूम, मशरूम सॉरी फिफ्थ है मशरूम, मशरूम प्लांटिंग, जो इधर भी पॉपुलर है पूरे यूरोप में, सबसे ज़्यादा पोलैंड में ही मशरूम उगाई जाती है। जो मशरूम की प्लांटिंग है तो उसको क्या है करके और पैक करना होता है, मतलब वो रहती है काट काट के पैक करना होता है, वॉश होगी, वॉश होने के बाद वो मशीन के द्वारा होती है, आपको सिर्फ वैसे ही फिश की तरह जैसे है फिश चिकन। तो मशरूम ये पूरे यूरोप में इधर से सप्लाई की, की जाती है और इसका प्रोडक्शन बहुत होता है। फिर सिक्स है ये सिक्स जो है सीजनल वीज़ा में आएगा, जैसे फ्रूट पिकिंग, मतलब हम जैसे खेतों में जाते हैं मटर के लिए, अमरूद के लिए, आम के लिए, कोई लेके जाते हैं ना खेतों में, भाई ये करना है, चावल काटना है, ये वो गेहूँ के लिए, तो ऐसे ही इधर भी है। तो सब्जियाँ लगाते हैं इधर, फ्रूट प्लम है, एप्पल है, इधर एप्पल बहुत होता है इधर भी पोलैंड में, और बेरीज हैं, बहुत सारे प्रकार के फ्रूट्स हैं। तो इनको मतलब खेत में जाके, जहाँ भी खेत रहते हैं इनको खेत से तोड़े जाते हैं, तोड़ के फिर बाद में ये भी अच्छा क्लीनिंग व्लीनिंग होके प्रोसेसिंग में मतलब पैकिंग वैकिंग होके मार्केट में चले जाते हैं। जैसे स्ट्रॉबेरी, ये ताम झाम ये सारे रहते हैं। तो इसका भी अच्छा है, आठ आठ घंटे जॉब रहती है सभी जगह, आठ घंटे जॉब, पाँच दिन काम, दो दिन छुट्टी। और अगर से आपने एक्स्ट्रा किया, जिसको ओटी बोलते हैं, उसका अलग पे किया जाता है। तो उन्नीस बीस ज़्लोटी जो है पर आवर मिल जाता है। तो अगर से एक्स्ट्रा किया तो उसका इंक्लूड करके आपको सैलरी दे देते हैं। और भाई सातवां है, सातवां है वेजिटेबल पिकिंग, ये भी सीजनल वीज़ा में आ जाता है, जो सीजनल वीज़ा निकलता है छः महीने का। तो छः महीने का सिर्फ दो तीन, दो से तीन हफ्ता लगता है इसको इशू होने में, वर्क परमिट इसका दो से तीन हफ्ते में इशू हो जाता है और इसका वीज़ा जल्दी इसका वो आ जाता। तो अभी तो इसका स्टार्टिंग होता है मई से अक्टूबर तक होता है इसका सीज़न। उसके बाद फिर अभी विंटर लग गया है, अभी ठंड स्टार्ट हो गई है। अभी कम से कम पंद्रह सोलह नहीं, पाँच छः अभी टेम्परेचर है, पाँच से छः टेम्परेचर अभी चल रहा है। और सीजनल वीज़ा के लिए नॉर्वे में वैकेंसी खुलती है तो मैं आपको जल्दी डालूँगा नॉर्वे की भी, कैसे कैसे अप्लाई करना है मैं सारा बताऊँगा। ओके भाई। आठवां है package, packing job. Packing job में आ जाता है भाई, जैसे आपने टॉयज़ पैकिंग है, चावल पैकिंग है, और ये मसाले कंपनियां की, ये सारी पैकिंग में आ जाती हैं जो वेयर हाउस में पैकिंग के लिए होती हैं। जिसमें पैक ही करना है, सिर्फ पैकिंग पैकिंग है और स्टॉक करना है। और नौवां है क्लोथिंग। इधर क्लोथ तो उतने बनते नहीं हैं, लेकिन फिर भी क्लोथ में जो इधर का मैन है।
प्रोडक्शन तो कपड़े में भी हो जाता है। कपड़े का जो पकड़े, कपड़े की सिलाई और ये सब चीज़ इसी में आ जाए clothing, garment factory garment factory. और भाई दसवां है, दसवां जो अनस्किल्ड जॉब में आता है वो है वेयर हाउस। वेयर हाउस में लोडिंग अनलोडिंग। अब आप तो जानते हो वेयर हाउस में माल देश विदेश से सबसे आता है, इकट्ठा होके उसमें रखा जाता है। फिर बाद में आएगी तो लोडिंग करना है, अनलोडिंग करना है, मतलब यही काम रहता है। उधर सब सिस्टम रहते हैं, हाथ से नहीं करना पड़ता, सब मशीनों के द्वारा उठाना है, रखना है, यही होता है। तो भाई ये रही आपकी दस अनस्किल्ड जॉब जो जिस चीज़ में हम लोग आते हैं काम करने के लिए पोलैंड पोलैंड इंडिया से, बांग्लादेश से, भूटान से, श्रीलंका से, मालदीव से, ये हम लोग आते हैं काम करने के लिए। अब स्किल जॉब जो है उतनी खास नहीं है, वो भी है। स्किल जॉब जो है यहीं के लोगों को प्रेफर करते हैं ज़्यादा करके, लोकल लोगों को। तो स्किल जॉब में जो है ज़्यादा करके लेते हैं, जैसे कुक हैं, इंडियन कुक हैं, और इधर आईटी का है, IT software engineer, mechanical engineer, electrical engineer, इन लोगों को लिया जाता है बड़ी बड़ी पोस्टों में। तो इनकी सैलरी तो काफ़ी हो जाती है, चार से पाँच पाँच लाख रुपए उठाते हैं, और अनस्किल में साठ से सत्तर हज़ार सैलरी मिल जाती है। तो इतनी सैलरी रहेगी और ओवर टाइम लगा के लगभग वही पड़ जाता है आपका, और रूम जो है कंपनी की तरफ से मिल जाती है। तो ये है स्किल और अनस्किल जॉब का पूरा ब्यौरा, डिस्क्रिप्शन। और हमारे पास जो है अनस्किल जॉब है, तो अनस्किल जॉब में वेयर हाउस के लिए है, पैक फैक्ट्री के लिए है, पैकिंग के लिए है, वेल्डर है, वेल्डर वेल्डर के लिए है और ड्राइवर के लिए है। तो ये चीज़ें जो है हमारे पास हैं, अवेलेबल हैं। और फर्स्ट थिंग आप ये ध्यान रख लें, आजकल के जो है एजेंट से आप बच के रहें भाई मेरे, क्योंकि बहुत लोगों ने मुझे बोला कितने लाख खा गए, उतने लाख। दुबई में भी ऐसे कांड होने लगा है, बहरीन में, जहाँ भी देखो बहुत ही कम लोग हैं, आदमी विश्वास नहीं कर रहा। इवन मैं भी बोलता हूँ तो मेरे ऊपर भी विश्वास नहीं करते। तो ये मेरी गलती नहीं है ना आपकी गलती है, ये गलती है एजेंटों की, जिनने।
जो लोग धोखा देते हैं, फिर आदमी वही है ना, एक बार धोखा खाने के बाद कुछ भी पैर या कुछ भी रखेगा, फूंक फूंक के रखेगा। बोलते हैं ना, बच्चा अगर से दूध से जल जाए तो फिर वो छाछ को भी फूंक फूंक के पीता है, डर डर के पीता है ना। तो यही कारण है दोस्तों। और आपका कहना जायज़ है यार, मैं मानता हूँ कि बहुत लोगों के साथ फ्रॉड हुआ है, लेकिन जो कंपनी में किया हूँ मैं गारंटी से बोलता हूँ, गारंटी के साथ कि ये बंदा जो है जेन्युइन है, आपको वर्क परमिट इशू करके देगा और मैं गारंटी लेता हूँ। मैं ऐसे ही इसको सजेस्ट नहीं करता यार, मैंने इसको पहले परखा है, जाना है अच्छी तरह से, फिर बाद में। और मैंने आठ नौ लोगों का मेरे थ्रू अप्लाई भी किए हैं, तो उनका चार लोगों को वर्क परमिट आ, आ चुका है और काफ़ी लोग जो हैं अप्लाई कर रखे हैं। तो <clears throat> आप, आपका भी कहना जायज़ है कि पहले पैसा कैसे दे दें बगैर ऐसे जाने पहचाने न कोई ऑफिस। तो मैं मानता हूँ यार भाई यार, अब मैं इसके लिए कुछ नहीं कर सकता। वो बंदा पहले पैसे माँगता है, फिर ऑफ़र लेटर एक सौ दो दिन में इशू कर देता है आपका। तो <clears throat> आपकी इच्छा है, मैं किसी को फोर्स नहीं करूँगा कि मेरे पास ही अप्लाई करें, और मैं गारंटी देता हूँ आपको कहीं भागना नहीं पड़ेगा। जैसे लोग बोलते हैं मेडिकल कराओ, कहीं ये कहीं वो, इधर जो है मेडिकल एडिकल कुछ नहीं है, सिर्फ डॉक्यूमेंट डॉक्यूमेंटेशन की है जितनी भी है, और इंटरव्यू की गाइडलाइन मैं ही दूँगा। जो भी डॉक्यूमेंट जो है मैं ही रेडी करूँगा, जैसे CV cover letter, insurance, dummy ticket और जो भी डॉक्यूमेंट हैं लगते हैं इसमें, ये भी सारे मैं गाइडलाइन दूँगा प्रॉपर और प्रॉपर तरीके से आपका सबमिशन और अपॉइंटमेंट। और जिस बंदे को सीवी, कवर लेटर या अपॉइंटमेंट चाहिए तो प्लीज़ मुझे कांटेक्ट करें, मैं आपकी मदद करूँगा। और कहीं का भी हो अपॉइंटमेंट, अभी तो स्लॉट ओपन नहीं हो रहा है मुंबई के, एक महीने में एक बार होता है, और दिल्ली का तो मिल ही जाता है ऑलमोस्ट। ठीक है भाई, तो अभी यही अपडेट है। ये मैंने सोचा यार लोगों को बता दूँ कौन-कौन सी अनस्किल्ड जॉब रहती हैं जिनमें कौन-कौन से डॉक्यूमेंट लगते हैं। ठीक है भाई, <clears throat> तो आगे की इन्फॉर्मेशन मैं दूसरी वीडियो में दूंगा। और काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन है और मैं लास्ट एक एक हफ़्ते से बिज़ी था, इसीलिए कुछ वीडियो नहीं डाल पाया भाई। अब थोड़ा मैं फ्री हुआ हूँ तो अब मैं देखता हूँ धीरे धीरे करके आप लोगों को पूरी इन्फॉर्मेशन दूँगा जो बची हैं और सारी। और मुझे कमेंट या मैं अपना डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अपना नंबर, व्हाट्सअप नंबर डाल दूँगा, आप मुझे डायरेक्ट कांटेक्ट करके और आप अप्लाई कर सकते हो। उसमें सीवी और आपका पासपोर्ट स्कैन चाहिए बस, और कोई डॉक्यूमेंट नहीं है। हम एजेंटों की तरह चुदापा नहीं पालते कि ये चाहिए वो चाहिए, समझ रहे हैं ना भाई। मैं देसी हूँ इसलिए मुंह से थोड़ा निकलाता है, और इतने रईस घर से नहीं है, हम ऐसे ही हैं। आप हमारी हुलियत तो देख के जान जानते होगे भाई, हम इतने वो नहीं हैं ना, यूट्यूबर चैनल है। हम थोड़ा लोगों की मदद करने के लिए, शेयर करने के लिए, जो पता नहीं है जिनको, जिस जिससे लोग एजेंट चूतिया बना के लूटते हैं। इसलिए मैंने सोचा यार कि मेरी कुछ अच्छी बातों से किसी का भला हो रहा है तो अच्छी बात है, ऊपर वाला तो देख ही रहा है फिर भी वैसे। ठीक है भाइयों, ज़्यादा बड़ी वीडियो हो गई, फिर लोग बोलने लगते हैं कि बहुत भाषण करता है ना, इसीलिए मैं चलता हूँ। नेक्स्ट वीडियो आपको जल्दी ही मिलेगी। और जब जाते जाते जय हिंद और सब लोगों को नमस्कार।